अब दोस्तों अगर आपने भी Realme की 10 सीरीज को बाय किया है, चाहे वो Realme 10 Pro 5G हो चाहे वो Realme 10 Pro Plus 5G, तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर आप लोगों को आउट ऑफ द बॉक्स जो Google Dialer and Google की मैसेज एप्लीकेशन है वही देखने को मिलती है। एंड काफी सारे यूजर कमेंट्स कर रहे थे कि भाई Realme 10 Pro 5G and Realme 10 Pro Plus 5G के अंदर जो Google Dialer है उसको कैसे रिप्लेस करके आप लोगों को ऑफिशियली Realme के जो डायलर एंड मैसेज एप्लीकेशन देखने को मिलती है इनको कैसे एनेबल करें या इंस्टॉल करें। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Google Dialer को रिप्लेस करके Realme का जो डायलर है वो आपके सामने इंस्टॉल करेंगे, पूरी प्रोसेस जो है वो आपको बताऊंगा। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना। एंड पहली बार अगर आप चैनल के ऊपर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लेना। इस वीडियो के ऊपर 500 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, आई होप आप लोग कंप्लीट करवा दोगे। सो लेट्स बिगिन। अब दोस्तों बात की जाए Realme Dialer के बारे में, बट उससे पहले आप लोग एक बार ये चेकआउट कर लें कि मैं जो डिवाइस यूज कर रहा हूं ये आप लोगों को Realme 10 Pro Plus 5G देखने को मिलता है। एंड अगर आप लोग Realme 10 Pro 5G भी डिवाइस यूज करते हो तो उसमें भी आप लोगों ने सेम यही प्रोसेस फॉलो करना है। आप लोग अपने डिवाइस में जो Realme के डायलर एंड Realme के मैसेज एप्लीकेशन है ऑफिशियल, इनको इंस्टॉल कर सकते हो। अब इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आप लोगों ने इन दोनों को डाउनलोड कर लेना है। एंड इन दोनों एप्लीकेशन को जो डाउनलोड लिंक है वो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले हम लोग फोन एप्लीकेशन के वर्जन की बात करें तो फोन एप्लीकेशन का जो वर्जन है वो आपको देखने को मिलेगा 4.5.19 एंड ये आप लोगों को लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है जो Realme UI 4.0 को सपोर्ट करता है। साथ में Realme UI 3.0 में भी ये प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा। एंड बात की जाए मैसेज एप्लीकेशन के वर्जन के बारे में तो मैसेज एप्लीकेशन का वर्जन आपको देखने को मिलता है 13.55.100 और ये भी Realme UI 4.0 and realme UI 3.0 दोनों के अंदर सपोर्ट करता है। वह डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप लोगों ने इन दोनों एप्लीकेशन को अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। एंड इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप लोग अपने Google Dialer को ओपन करोगे यहां पर आप लोगों को वो वही सेम इंटरफेस जो है वो देखने को मिलेगा। लेकिन इसके लिए अब आपने जाना है सेटिंग्स के अंदर। जैसे आप लोग सेटिंग्स को ओपन करोगे आप लोगों ने जो ऐप का सेक्शन इसको फाइंड करके ओपन करना है। एंड जो आप लोगों को डिफॉल्ट ऐप्स देखने को मिलती हैं, जैसे कि यहाँ पर फोन ऐप आप लोगों को गूगल के डायलर मिलता है, आप लोगों ने इसको कॉन्टैक्ट कर देना है। एंड इसके बाद बैक आकर के आप लोगों ने जो मैसेज एप्लीकेशन है इसको डिफॉल्ट आप लोगों ने जो Realme की मैसेज एप्लीकेशन है इसको कर देना है। वेल इतना करने के बाद अगर आप लोग यहां पर Google Dialer को ओपन करोगे तो आप लोगों को सेट एज डिफॉल्ट का जो एरर है वो देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद अगर आप लोग Google एप्लीकेशन के ऊपर होल्ड एंड प्रेस करोगे एंड इसका ऐप इन्फो ओपन करोगे तो आप लोग इसको यहां से डिसेबल कर दें। इस तरीके से सेम आप लोगों ने अपना पासवर्ड लगाना है एंड आपकी जो मैसेज एप्लीकेशन है उसको भी आप लोग डिसेबल कर सकते हो। वेल ये रही मैसेज एप्लीकेशन, सिंपली इसका ऐप इन्फो ओपन करो एंड आप लोग यहां से इसको डिसेबल कर सकते हो। अब आप लोगों को कोई भी एरर जो है Google की मैसेज एप्लीकेशन एंड Google के डायलर का वो देखने को नहीं मिलेगा। अब सिंपली आप लोगों ने इनको होल्ड एंड प्रेस करके नीचे अपने बॉटम साइड में सेट कर दो एंड अब आपके डिवाइस के अंदर फाइनली आपको Realme UI 4.0 का जो ऑफिशियल डायलर एंड जो मैसेज एप्लीकेशन है, वो देखने को मिल गई है। तो इस तरीके से आप लोग Realme 10 Pro, Realme 10 Pro Plus 5G device के अंदर जो ऑफिशियली Realme के डायलर एंड मैसेज एप्लीकेशन है उनको इंस्टॉल कर सकते हो। वेल, अब इनका टेस्ट करके ट्राई करते हैं क्या ये प्रॉपर तरीके से वर्क करेंगे कि नहीं करते। अब दोस्तों Realme dialer को डाउनलोड एंड इंस्टॉल करने के बाद इनका प्रैक्टिकल टेस्ट किया जाए तो सबसे पहले डायलर का प्रैक्टिकल टेस्ट करेंगे। मैं यहाँ पर सबसे पहले कॉल मिलाता हूँ एंड देखते हैं कि आप लोगों को गूगल डायलर का पॉपअप मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो फाइनली आप लोगों को गूगल डायलर का पॉपअप देखने को नहीं मिला, आपको जो Realme dialer है उसका ही यूआई कॉलिंग यूआई जो है वो देखने को मिला। अब आप लोग देखिए कॉल जो है वो भी लग चुकी है, आप लोग साउंड सुन सकते हो। एंड अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करते हैं एंड अब देखते हैं भाई कि रिकॉर्डिंग भी इसके अंदर आपको सुनने को मिलेगी, प्रॉपर तरीके से वर्क करता है कि नहीं करता। तो मैं यहाँ पर थोड़ी टाइम रिकॉर्डिंग होने देता हूँ।
एसएमएस द्वारा भेज दी गई है। प्लान की जानकारी और रिचार्ज करने के लिए एसएमएस में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। कृपया ध्यान दें।
तो भाई रिकॉर्डिंग को यहाँ पर बंद करते हैं एंड कॉल को कट करते हैं। अब देखते हैं कि रिकॉर्डिंग यहाँ पर आपको सुनने को मिलती है कि नहीं मिलती। तो सबसे पहले आप लोगों ने आप लोगों को जो आई का बटन मिल गया इसके ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पर जो भी कॉल्स आप लोगों ने की होंगी उसके आगे अगर आपने रिकॉर्डिंग की होगी तो आप लोगों को रिकॉर्डिंग भी देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं कॉल रिकॉर्डिंग जो है इसको ऑन करता हूँ एंड सुनते हैं क्या रिकॉर्डिंग हुई है।
हमारे पास आपके लिए आकर्षक रिचार्ज प्लान है जिसकी जानकारी आपको एसएमएस द्वारा भेज दी गई है।
मिलेगी प्रॉपर तरीके से वर्क करता है नहीं करता। तो मैं यहाँ पर थोड़ी टाइम रिकॉर्डिंग होने देता हूँ।
प्लान की जानकारी और रिचार्ज करने।
तो भाई आप लोग देख सकते हो दोनों साइड की जो साउंड है वो आप लोगों को सुनाई दे रही है, यानी कि इसके अंदर आप लोगों को जो कॉल रिकॉर्डिंग है वही वर्किंग देखने को मिलेगी। आप लोगों को गूगल डायलर का पॉपअप भी देखने को नहीं मिलता है एंड ऑफिशियल अच्छे तरीके से प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा। कोई भी इसके अंदर आप लोगों को जो क्रैश का इशू है Realme UI 4.0 के अंदर वो भी देखने को नहीं मिलता। अब मैसेज एप्लीकेशन का प्रैक्टिकल टेस्ट करें तो ये आप लोगों को आउट ऑफ the box कुछ डिवाइसेस के अंदर देखने को मिल गई थी, तो इसके अंदर आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ये भी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। एंड इन दोनों डायलर एंड मैसेज एप्लीकेशन के जो लिंक्स हैं वो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग जाकर के चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों ये तो बात हो गई Realme के डायलर। अब दोस्तों ये तो बात हो गई Realme UI 4.0 के डायलर एंड मैसेज एप्लीकेशन के बारे में एंड कैसे आप लोग इनको Realme 10 Pro Plus 5G and Realme 10 Pro 5G device के अंदर यूज कर सकते हो, सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब दोस्तों अगर आप लोगों को Realme की डायलर, Realme की मैसेज एप्लीकेशन एंड जितनी भी सिस्टम एप्लीकेशन है इनके लेटेस्ट अपडेट्स भी चाहिए होंगी, सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स भी आपको देखने को मिलते हैं, तो इनके अपडेट्स भी अगर आपको सबसे पहले चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Realme system app update Telegram channel का लिंक मिलेगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। आपको यहाँ पर सबसे पहले Realme and Oppo devices की जितनी भी ऑफिशियल सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे एंड जितनी भी सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट हैं बिल्कुल ऑफिशियल आपको देखने को मिलते हैं, तो प्राइवेसी का कोई भी इशू नहीं होगा। एंड इस Telegram Channel का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, मेक श्योर आप लोग उसको जाकर के ज्वाइन कर लेना। तो फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड हम मिलेंगे आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।